कि और अगर आपको को याद होगा तो मैंने आपको को पारे में क्या बताया था कि यह से अगर हमारे पास माल के चलते हैं कि ये दो क्वाइंट चाज जैने को इनके बीच का डिस्टेंज रहाँ डिरेक्टली प्रपोर्शनल होता है वन अपन आर इस्कूर की यह बोला था में ठीक है तो यहां पर प्रोपोर्शनल टी साइन को अठाते हैं तो एक लिखते हैं बन अपान फॉर पाइपसाइलों नौट क्यू वन क्यू टू अपान आड़ स्कूर यह सारी चीज मैं आपको लास्ट क्लास में बता चुका था कुलाम स्लों के बारे में और यह क्लास हमारी काफी दिन पहले हुए ती इसलिए मैंने सोचा रिवाइस कराना जरू कूलाम स्कूर एर एपसाइलन नौट का वैल्यू कितना हो जाता है इसका वैल्यू होता है इसको अम लिखते हैं कूलाम स्लों का मैगनिटूड मताब फोर्स अगर हमें दो चार्ज के बीच में निकालना तो यह फोर्स का फॉर्मला है लेकिन अगर हमें यहां पर भेक्टर फॉम लिखना है बांके चलो हमें इसका अगर माण लेते हैं कि वैक्टर निकल करके आए हैं एक तो हमारा हो गया इसका यह magnitude form और यह की हमारा हो जाए गए यहाँ पे वैक्टर फॉर्म चिक है अब इस वैक्टर फॉर्म से उनको ट्राइए लोग कर लेते हैं तो कुछ क्वेशन की बात हम लोग यहाँ पर करेंगे पहला है मारे सामने क्या क्वेशन बोला गया है कि एक सेकेंड रोको जरा हां फाइंड अव्यू इच और इस डे आर सेपरेटेड वाई वन जाद दोनों चार्जिस की जो वैल्यू है वोग कितना है 1-1 कुल यानि q1 की वैल्यू भी 1 कुल आम है और q2 की वैल्यू भी वच्चे बंगुलाम ठिक हैं और यहां पे इनके बीच का यह जो डिस्टरेंस वह भी कितना है वन मीटर और हमें क्या जीए इनके बीच में निकालना हमको फोर्स तो फोर्स क्या हो देट के वैलू को जाएगा यहां कि फाइनली जो आपके आंसर आएगा वह इतना अंसर आजेगा नुटन नाइंट इंटू टैने स्टूर नाइं नियुटन बहुत ही ज्यादा सिंपल इसमें कुछ श्पार नियुक्ष नहीं ता कि वह इतना हुद यह तो इसा कोई समझ आई निया बताओ विवा आपको समझ आगया ना यह सर निया आपको समझ आगया कोई दिक्कत है येस नो सर अब नेक्स कोशन हम लोग यहां पर देख लेते हैं पशन है कि आप पार्टिकल आफ मास स्मॉल एम कैरिंग चाज इस क्यूवन यह एक्चुल में क्यूवन लि स्पीड आल्सल अब यहां पे क्या चला है मेरि बात को गॉर से सुनना यहां पर बोला गया है कि एक circular path है ठीक है एक charge q1 है क्या वो लगया particle of mass small m carrying charge q1 is a revolving around a fixed charge minus q2 in a circular path of radius small r यानि मानके चलो के यहाँ पर कहीं minus q charge रखा है minus q और जो charge एक और है कितना है q1 charge है वो इसमें ऐसे गोर भूम रहा है लोगों से टाइम पीरेट कितना होगा second partner पूछ रहा है सर्कुलर मोशन थोड़ा सा नहीं ज्यादा हो रहा है सर्कुलर मोशन के अगर आपको फॉर्मले याद हो हला कि अभी मैंने सर्कुलर मोशन नहीं पढ़ाया है अभी पढ़ेंगे उसको सर्कुलर मोशन को लेकिन सर्कुलर मोशन के कुछ फॉर्मले जो आपको बेसिक फॉर्मले वो याद होने चीए जैसे सैंट्रीपिटल फॉर् करता है तो उस circular path के अंदर की तरफ radius के तरफ एक फोर्स काम करता है जिसको हम लोग कहते हैं centri-petal force और radius के बाहर की तरफ along the radius लगेगा लेकिन outside the sea outside सर्कूलर पाथ उसको हम लोग कहते हैं centrifugal अब जैसे ये चार्ज पार्टिकल जो है वह सर्कूलर पाथ पर इसके चारों तरह ऐसे ऑसे घूम रहा है लगाता हम पहले टाइम का घूम रहुता है कि एक शीरेशन करने में कितना तैम लगा यानी अगर ये इस इक्वल डू किसके बैलेंस में किसके होगा देखो एक यह माइनस का चार्ज एक यह प्लस का चार्ज जस्ट अभी हम लोगों में कुलाम स्लोपड़ा उसको यह बैलेंस करेगा देट इस वन अपॉन फॉर पाइपसाइलन नौट क्यूवन क्यूटू अपॉन में आर इसक है के एक और से एक तो कैंसल हो रहा है שट में तो गलां टिक कैंसल होती रहरें अब अगर आपको यह लगा चार्ज तो नेगेटिव म मैंनस क्यों निदिया है और है तो इसका क्या लेते हैं मैगनिटूड ये क्या हो जाएगा आपके सामने mv square is equal to one upon four five epsilon naught अच्छा q1 q2 की value जो लिखी है वो small charges given है हमें small ही लिख देंगे और small upon में आर तो यहां से तो हमें क्या मिल जाएगा speed है हमें speed निकालना था तो स्पीड मिल जाएगा तो यह कितना आजाएगा आप समझ सकते हो one upon four five epsilon naught q1 q2 upon में m into r अब यहां से अगर आप स्क्वाइर को अटा दोगे तो यहां पेंडरूट लगा लो लो आंसर आगे और मैंने आप से बोला था कि physics में एक चीज को हमेशा याद रखना है कि जो भी चीज हमें given होगी जो भी हमें गिवन होगा answer उसी में आना चीए जो भी हमको given होगा answer उसी में आना चीए अब देखो आप यह जो आपका answer आया है q1 q2 m और r में तो सब कुछ हमें given है के नहीं देखो mass भी given था q1 भी given था ठीक है q2 भी given था और radius भी given था तो सही है हमारा अब हमें निकालना टाइम पीरिट अब टाइम पीरिट हम कैसे निकालते हैं देखो टाइम पीरिट निकालने का तरीका क्या होता है इसका फॉर्मला हम लोग क्या लिग देते हैं टू पाई आर अपॉन भी यह रिखते हैं सब्सक्राइब करेण सब्सक्राइब करता है सूंब च hypotheses करेड़ेकल कि दिस्टेंस करेगा के लिए बिपाइयार को को जो भूम रहा है कितनी स्पीड से चल लाए किटनी स्पीड से तो आप लेविए फॉला तो पड़ा है ना स्पीड इक्वल तु केल कुलेशन वाला पार्ट आप करना इसका कर पाएंगे बताओ हाँ आना नहां तो नेक्स्ट वेशन जो है मारा उस फशन में बोला गया है कि आप वाइंट चार्ज यहां बोला गया है आप वाइंट चार्ज चुई है 100 microCulam is a place at a point 1 0 2 meter and another point charge qv 200 तो सबसे पहले तो आप यह बता दो कि इन दोनों चार्जिस के बीच में एट्रेक्शन फोर्स लग रहा है या पिर रिपल्शन लग रहा है यह आप मुझे बता रिपल्शन वेरी नियुकि रिपल्शन इसलिए लग रहा है क्योंकि इनकी पोलेरिटी सेम है दोनों जो होते हैं वो हमेशा एक दूसरे को क्या करते हैं रिपल कर तो यहां पर अगर देखो सीधी सी बात है कि यह जो ए पॉइंट का हमें कॉडिनेट या ही यह टू डाइमेंशन में दिया है देखो बन कॉमा टू अलाकि इसका वाई एक्स वाला जीरो है लेकिन है तो वह एक एक स्वाई जेट तीनों में इसका मतलब है कि इस तरह से अगर आम लोग चलब बनाने की कोशिश करता है माल लेते हैं कि यह पॉइंट यह और यहां पे कहीं पॉइंट भी हो गया पॉइंट का जो कॉडिनेट है वो कितना है 1,0,2 पॉइंट का जो कॉडिनेट है वो है 4,4,2 ठीक है origin होगा कहीं कहीना कहीन तो origin होगा कहीना कहीन तो होगा ना 0,0,0 ठीक है अब हमसे पूछा है कि magnitude of electrostatic interaction इसका मदलब है देखो वह फॉइन पर कितना चार्ज रख्ञओ है 100 माइक्र कुलाम 25 और कितना चार्ज रख्ञओ है 200 माइक्र कुलाम हमें यहां पर फाइंट क्या करना है फॉर्स तो पहला वाला जो पार्ट है पहले वाले पार्ट में तो हमें magnitude निकालने के लिए हम क्या करेंगे अब इन दोनों points के बीच का डिस्टेंस हमें चाहिए इन दोनों points के बीच का distance हमको चाहिए तो यह फ़ॉमला आप लोगों ने पढ़ा होगा 10th class में mathematics में 10th तो अगर हमें इन दोनों पॉइंट के बीच का डिस्टेंस चाहिए तो हम लोग कैसे फाइंड करते हैं अंडरूट आफ यह 4-1 इसका स्क्वेर करेंगे एक्स के कॉडिनेट का डिफ्रेंस का स्क्वेर थिक है फ्लास फॉर माइनड जिरो इनी एक स्क्वेर फिर एक औरव्यस है कि यह patron कि मोज़्य jasa di ar हमें मैं दिया तो आप माइनस का 6 कुलाम बस कर ना किया बचा है आप तो वसको अपके हवाले है वो तो बतन साथ ही उबाला तो क्यूबन कितना है हमारे पास हंड़ेट इंटू 10 देज तू पार माइनस सिक्स और डिवाइड़ वाइड वाइड वाइव कर देंगे तो वह चाहिए तो आप लोग प्लीज इसको सौल करना आपका आजएगा सेवें पॉइंट टू नूट आप इसको प्लीज सॉल पर लेना तो इसका अंसर आजएगा 7.2 देखो कैल्कुलेशन पार्ट अगर नहीं हो पाए आपसे तो अभी बता को मैं कर दूँ वैसे हो जाए का सब्सक्राइब हो जाना चाहिए चलो सेकिंड पार्ट देखो यह कलर नहीं दिखाई दे रहा है इस मैं पता नहीं क्या हो रहा है कुछ दिखाई दे रहा है यह लो और वाइट ही दिख रहा है पता नहीं क्या हो रहा है सेकेंड पार्ट है फाइंड एफे मतलब फोर्स ऑन एड्यू टू भी यानि ए पर बीने कितना फूर्स लगाया वो कैल्कुलेट करना है एंड अब भी अब देखो वाक्टर फर्म में कलकूलेट करने अब इस कैसले अब लोग यूज रहें जॉस करेंगे स्मार्ट में इस सगी हॉसन में में लोग यूस करेंगे यहां पर क्या स्मार्ट मेंत एस में समयफ न clicking कि शाइन हो और बंद की थर लोग subtl背ós, याद ए तो निउटन का थर्ड लोग क्या कहता है कि अगर एक पार्टिकल पर दूसरे पार्टिकल ने फोर्स इधर की तरफ लगाया तो उस पार्टिकल ने इस पर इधर की तरफ लगाया मतलब कहने का यह है कि जो फोर्स दो पार्टिकल के वीच में लग रहा होता उनकी डायरेक्शन ऑपोजेट होती है लेकिन इसका मतलब है कि एफ ए और एफ बीका मैगनीट्यूड तो सेम ही होगा लेकिन डायरेक्शन ऑपोजेट होगी अब यह डायरेक्शन तो ऑपोजेट डेफिनिटली होगी न क्यों क्योंकि यह दोनों के दोनों पॉजटिव चार्ज है मान के चलो वाले ने ए पर फोर्स बाहर की तरफ लगाया मान की चलो लगाए गया रिपैली तो करेगा दूर की तरफ तो फिर ए जो चार्ज होगा वो बी पर भी दूर की तरफ लगाएगा यानि इन दोनों के पॉजटिव एसे अपोजेट लगे ठीक है और दोनों के मैग वाल्वा कुट लगाया डूना चीए पहली मार आप को पता है वैलू आप रख लेंंगे तो यहां पर कैसे लिखेंगे वो समझें मेरी बात को बहुत गौर से सुनने की आपको जरूरत है सुनना मेरी बार जैसे अगर मैं पॉइंट एको लिखना चाह रहा हूं वह लिख दू इसको वह का मतलब पोजीशन वेक्टर को से और जिन से मैंने आपको बोला था और जिन से किसी भी पार्टिकल का लोकेशन बनाते हुए एक लाइन ड्रॉ करो उसको पोजीशन वेक्टर क क्या हो जाएगा हमारा बता हुआ कैप प्लस जीरो जेक एक एक सब्सक्राइब एक से एक से और टू जैडे एक सिससे समझ आ रहा है निया यह सब्सक्राइब आपने पड़ा होगा आइक आप जेक्व के कप येस अब बी पॉइंट का कोडिनेट अगर हमको लिखना है तो भी वेक्टर हम लोग क्या लिख सकते हैं देखो फोर फोर टू है अब बताओ आप मुझे क्या लिखेंगे पॉलो जदी से फोर फोर टू को क्या लिख सकते हम लोग इस तरह से आए जेके में हम बोलो फोर येस यही बोला था ना आपने यह सर्थ अब हमको चाहिए आर वेक्टर तो यहर आर वेक्टर हमें कैसे मिलेगा इसका मतलब आर वेक्टर का मतलब एभी वेक्टर को हम कहा लिख सकते हैं इस प्लस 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 भूर यह उमिद करता हूं कि यह बाकी के जो टम्स की वेल्यू तो आपको पता है ना अब रख के आप इसलो तो अमीद करता हूं कि यह question आपको अच्छे तरीके से proper way में समझ आगे और इस तरह की questions मतब important है important है क्योंकि यह vector firm हम लोगों ने यह से सीखा है कि vector firm हम लोग अगर निकालना चाहते हैं को क्या से find कर सकते हैं चाल अब हम लोग बात कर लेते हैं यहां पर next topic है जो हमारा principle of superposition principle of superposition बहुत खतरनाक सा नाम लगता है बट है नहीं simple सा मतलब यह है कि आप यहां पर देख सकते हो जो diagram मैंने show किया है यहां diagram में आप देखो यह बीच में capital इस small q charge पे इन सारे charges ने कितना कितना force apply किया है उसी को हमें लिखना है बस देखो यह सारे force लिखा है इस पर सामने की तरफ q3 यहां पर फोर्स लगा रहा है यह फोर तो हमें क्या करना है कि इन सारे forces का यह देखो सम करके लिख दिया हम लोग फ्लस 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 अप टू एंड जितने भी लग रहे हैं की यहीवरा सेफर पोजीशन का यह इसंदें करता है यह अगर हम लोग लीखना चाते तो इस तरह से लिख सकते वाइड वेक्डर प्लस वाइडीकopen इंटक्षन औबियॉस सी बात है कि इलेक्रस्टेटिक फोर्स की जब हम लोग बात करते हैं दो चार्जिस की बात जरूर हो रही होगा तो दो चार्जिस के बीच में तो लग रहा है कहां लग रहा है इसलिए तो बोला गया कि दो बॉडिस का इंट्रेक्शन ठीक है एंड एलेक्टिकल फोर्स बिट्वें टू-पॉइंट चार्जिस इस इंडिपेंडेंट अफ जो होगा अलग-अलग चार्जिस की वजह से वो क्या होगा उन सारे पॉर्स का मतब एडिशन इंडिविजल प्वाइंट चार्ज उन सबका एडिशन करके आप लिखतो वेक्टर फॉर्म में वज़ांसर आगे जैसे मैं आपको समझाता हूं इस क्वेशन के हैं तो रीडि इक्वल प्वाइंट चार्जिस ऑफ चार्ज स्मॉल क्यू फॉजटिव है इच आर मुविंग अलॉंग असर्कुलर सौरी अलॉंग असर्कुलर ओफ रेडियस कैपिटल यह देखो एक सर्कुलर पाथ बनाये गया है तीन चार्जिस हैं यह क्यू वन मानलो इसको या तीनो सेमी है यह क्यू तू हो गया यह क्यू थी हो गया कुछ भी क्या दो आर रेडियस है अब पॉइंट चार्ज माइनस तू क्यू यह देखो इसके बीच में सेंटर पर माइनस तू क्यू यह यलो कलर इस वाइट बैग्राउंड पर दिखता है आपको यह सब तो इसके सेंटर पर माइनस तू क्यू चार्ज रखा है इस ऑल्सो प्लेस एट दा सेंटर अप दा सर्कल एज शोन इंद फिगर जैसा में डाइगराम में दिख रहा है इस चार्जेश और रिवाल्विंग विद कॉंस्टेंट एंड सेम स्पीड इन दा सर्कल दन कैल्कुलेट दा स्पीड आप चार्जेश अब सुनना मेरी बात प्रस्टन में हमसे यह बोला गया है कि यह जो चार्जेश आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं इन सारे तीनों चार्जेश की स्पीड सेम है पिच्व्य और प्रयात आपने का क्टा बहुत आप उसमें मैंने आपको बताया था कि बैलेंस कौन करता है सेंटिपिटल फॉर्स या हम सेंटिफ्यूगल फॉर्स भी कह देंगे कोई फर्क पर चलेगा यानि एम भी स्कॉर अपन आरें शॉट इसको हम लोग यहां पर देखते हैं यहां मैं डीटेल में इसको समझा सकता हूं सुनो यह वाला चार्ज कैसा है पॉजटिव यह को मैं नाम देदेता हूं इसको बोल देता मैं इसको देता हूं जांत है अब फॉइंट और बी को देखो धों दोनों के दोनों सेम चार्जेस हैं, मैंनिटूड भी सेम, पोलैरिटी भी सेम, अब आप मुझे बताओ, A और B के बीच में एट्रेक्शन है या रिपल्चन? रिपल्चन. रिपल्चन ओविएसली, नहीं मतलब इतना क्या सोचना हो से? तो A ने B पर जो force लगाया होगा, वो इसी लाइन के along लगाया होगा, ये जो line आपको देख रही है. तो इसी लाइन के along लगाया होगा, लेकिन बाहर की तरफ. ये देखो, ये लग गया? इसे डोके? इसी तरह से आप देखो कि point C पर charge रखा है वो plus Q है point B पर जो charge रखा है वो भी plus Q है तो C ने B पर जो force लगाया होगा वो भी इसी line के along कहीं लगाया होगा यह line के along का मतलब है कि कहीं इधर की तरफ लगाया होगा यह आपको यहां पर red color शो हो रहा है ना proper way में कि यह स्लाइट का color आज को डिस्टर्ब है मतलब पता नहीं मुझे चला कि red दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है तो इस तरह से यह force इसने लगाई अब सुनना मेरी बाद यह माल लेता हूं मैं कि force किस ने लगाया था ए ने लगाया था और यह force मैंने माल लिया कि यह force किस ने लगाया था सी ने लगाया था ठीक है चल अब आप मेरी बात को सुनना यह देखो center यह देखो center center पर बच्चे यहां पर कितना चार्ज रखा है center यहां पर रखा है और प्लस चार्ज तो अब आप मुझे उता हो कि बी पर जो force लगेगा इस center ओ की वजए से वो कहां की तरफ लगेगा तू बाट्स ओ अंदर की तरफ अंदर की तरफ अंदर की तरफ तू वर्ट्स लगेगा ना इसका अंतलब है कि एक force यहां भी लग रहा है यह force किसने लगाया माल लेते हैं वो नहीं लगाया क्या इतनी चीज क्लियर हो गई पहले इतना बताओ फिर इसके आगे बढ़ेंगे अपको इतनी बात में आई थिंक कोई इशू नहीं है आपको ऐसा में माल लूँ यह सब यह सब यह सब अब मेरी बात को सुनना गोर से आप देखो यह हम लोगों ने बना दिया यहां पर पॉइंट भी यह हमारा पॉइंट भी हो गया अलग से बना लेते हैं कॉइंट भी पर एक पॉर्स यहां की तरफ लगा एफ ए लिवします और पॉइंट भी पर एफोर्स यहां की तरफ लगा डट maintenant अब आप मुझे यह एंगिल बताओ कितना है 60 very nice तो आधा कितना हो जाएगा 30 30 30 30 हो जाएगा यानि यह एंगिल कितने का होगा 40 30 यह पिर भी तो बोल सकता हूं सुन्ना मेरी बात यह फिर मैं ऐसे भी तो बोल सकता हूं कि है यह कितने है थाटी का यह एम धी कितने को मैं थाटी का हिएटर धाथी का हाय अधर पिटल गोट f तो यहां पर अब हम लोग करते हैं तो आफ यहां का कंपोनेंट एक तो यहां की तरह आएगा और एक कंपोनेट यहां की तरह आएगा तो एक आपको बताया कि जहां से अंगिल बनता है वो कॉस और जो बच गया वो साइन जो पर्पेंडिक्लर बच गया वो साइन यानि यह जाएगा साइन 30 इसी तरह से एफ-सी का component आप करोगे तो एफ-सी का component यहाँ आएगा इधर आएगा एफ-सी का यह वाला component कितना हो जाएगा F C C C C 30 30, yes, और यह वाला component हो जाएगा F C C C 30, होगा ना, चलो, component हो गए, अब मुझता क्या है वह वह समझे, देखो, आप A point से B point को देखो, आप A से B को देखो, और फिर आप B से C को देखो, और आप मुझे ये बतादो कि क्या ये दोनों distance सेम नहीं है, अब आप देखो बी और एक बीच में जैसा फोर्स लग रहा है जो दो चार्जिस रखें है ए और बी के बीच में क्या वही सेम चार्जिस बी और सी के बीच में रखें क्यों क्यों क्योंकि जो पेक्टर के डिस्टेंश पे और दोनों चार्जिस के प्रोड़क्ट बी सेम है तो फोर्स बीसेम हो जाएक लेकिन अब मेरी बात को सुनो अब यह ही वाला जो डाइगराम है वो कैसा बन गया यह देखो मैंने पॉइंट भी बना दिया एक फोर्स उपर की तरफ लग रहा है कितना बताओ कितना लग रहा है उपर की तरफ fc cost 30 plus fa cost 30 लग रहा है न यहां और आपको पता है के fc equal है तो क्या मैं इसको ऐसे लिख दू टू fc कुछ भी लिखता था अरे बहुए ए और बी बराबर ही है तो कुछ भी लिखता हो और नीचे की तरफ फोर्स लग रहा है वो लग रहा है और इस तो मुझे नहीं लगता कि इतनी बात में कोई डाउट है अब जब इतनी बात आपको क्लियर हो गई और हमें यहां इस डाइग्राम से बिल्कुल साफसा पता है कि सारे के सारे चार्जे जो हैं तीनों के तीनों चार्जे जो है वो इस माइनस टू क्यू चार्ज के चारु तरफ एक सर्कुलर पात पर मोशन कर रहा है तेट इस मैं यह इस एक्वल टू एम वी स्क्वेर अपॉन आर लेख सकते हैं ना इस इन दोनों फोर्स का रिजल्टेंट का क्या होगा इन दोनों का डिफ्रेंस क्योंकि ऑपोजिट है और वो डिफ्रेंस ही तो एक्क्वल किसकी होगा एम वी स्कॉर अपॉन आर के तभी तो यह चार्ज ब अरे एक फोर्स को देखो यहां पर एड़ सब्टेट करके लिख दिया ना तो यही तो है प्रिंस्पल और सूपर पोजिशन ठीक है अब यहां पर बात आती है एफ नॉट कितना है एफ ओ कितना है तो यह एफो तो निकाली लो गया एफो कितना हो जाएगा वन अपान फॉ अपको सब समझ में आईगी ना जी को मैंने थोड़ा साफ कर दिया आप थोड़ा सही रहेगा देखो यहां इस लाइन को आप आगे बढ़ा सकते हो यह पूरा एंगिल कितने का है 60 का ठीक है अब आपको यहां पे इस इसकी वैलु कैल्कुलेट करना है आपको इस लाइन की कर लेंगे ना ठीक है यहां से आप य कि एफ नौट और एफ एका वैलु रख दो आपको यहां से स्पीट ने बिल जाएगा बता है बचा किया वह स्कूर्शन में मतब कुछ इसका कितना है गा मैं लेक दे रहा हूं इसका अंसर अंडरूट ऑफ के क्यू स्क्वेर के का मतलब बन अपॉर पाउं पाइप साल है कि तो कहीं था ही नहीं सर और टू माइनस वन अपॉन अंडरूट ऑफ यह आंसर मैं इसलिए बता रहा हूं आपको क्योंकि आपके हवाले है अभी यह क्वेशन अब इसको आगे आप प्रसीट करो और आंसर इतना आना चीए अब एक बार आंसर पता चल जा जा तो फिर कोई दिक्कत है को कुई डाउट है मैंने और तौर सक्ता है पिछले वाले डियागराम में मैंने कोई और पॉइंट माने हो मुझे याद नहीं कि दो प्र चौकर लगा तो फोर्स लगाया होगा वो इदर की तरफ लगाया होगा और एक चार्ज यहां पर रख्ता है इसके Center पर लेतें तो बी पर इसने अंदर की तरफ फोर्स लगाया है ठीक है अब इस वाले ऊपर सूम लोग लोग बोलते तो इन दोनों फोर्स का जो रजल्टेंट वहाओ कहीं बीच में आएगा देखो यह रिजल्टेंट उपर की तरफ क्या बीच में आया क्योंकि यह वाले फोर्स तो कैंसल होगा है कंपोनेंट की यह थे हम लोगों ने ठीक है तो अब इस पॉइंट बीको आप देखोगे तो पॉइंट बीको हम लोगों ने अलग से बनाया तो एक उपर की तरफ लग रहा है क्योंकि यह दोनों एड हो गए और एक फोर्स यहां नीचे की तरफ लग रहा है जिसको हम लोगों ने बोल दिया अब इन दोनों का डिफ्रेंस ही तो एककल होगा एपशाइब आर के मतलब क्या होता यहां पर सेंटीपिटल फोर्स यहां पर सेंटीपिटल फॉर्स अब इसको आपको कैल्कुलेट करना इस एक्क्वेशन को एफ नॉट और एक की वैलू आप रखी लेंगे यह मैने आपको बताई दिया है वैलूस कितना है रखो आप इस इस वीडियो में तो हम लोग इतना ही रखेंगे इसके बाद हम लोग करेंगे नेक्स्ट वीडियो में ओके